हलो फ्रेंड्स लास्ट वीडियो में जो यूट्यूब वीडियो में आपको रिया हुआ था उसमें एंटी डियामेटिक ट्रक का पार्ट वन कम्प्रेट किया था ओरल हाईगोगलाईसेमिक एजेंट्स का मेने जिसमें कि आप लोगों को सर्पोनिल यूडियाज के साथ साथ वो ड्रग्स बतायते जो कि इंसुलिन के रिलीज को बढ़ाते हैं आज हम लोगों स्टार्ट कर रहे हैं पार्ट टू औफ एंटी डियाबेटिक ड्रग्स आज हम लोगों बोलते हैं औरल हैपोगलाईसेमिक एजेंट्स या तो आप उनको एंटी डियाबेटिक बोल सकते हो या फिर बोल सकते हो औरल हैपोगलाईसेमिक एजेंट्स तो यहां पर आपको मैंने एक category पिछली class में बता दी थी जो भी आप लोगों ने वीडियो देखा होगा तो आज हम लोगों स्टार्ट कर रहे हैं ऐसे drugs से जो कि overcome करते हैं drugs that overcome insulin resistance क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया था कि type 2 diabetes में क्या होता है कि resistance जो होता है वो डबलप हो जाता है insulin और उसके receptors के बीच में है ना तो उसी receptor और insulin का resistance है वो कौन-कौन से drug है जो उसको कम करते हैं तो note करेंगे इसमें दो categories आती है पहली category अब लाइज बाइग्वेनाइट्स पहली category है By-guerites और second category जो है उसको अब लोग बोलते है थाया जोलाडीन दायोन टेलोइट्स थाया जूलेडीन डायोन तो यहाँ पर note करेंगे सबसे पहले तो drugs note कर लो By-guerites के अंदर कौन-कौन से drugs आते हैं और थाया जोलाडीन डाइयोज के उन्दर कों कौन से ड dibujikes आते हैं तो इसके उन्दरटा आता है आपका एक आता हैiber Brothers और दूर्शरा आता है आपका Fam Somers मेज़कश चाहिट का킨 ffin और थायसेलाडीन में आता है रोज़ीदिर जासन रोजी ग्लिटा जोन और दूसरा है कौन सा पायो ग्लिटा जोन इनको गया रोजी ग्लिटा जोन और दूसरा हो गया कौन सा पायो ग्लिटा जोन अब समझेंगे मैं स्टाइट करहूं पहले आपका बाई ग्लिटा से मैं स्टाइट करहूं आप लोगों का बाई ग्लिटा से वहाँ पर हम लोग drugs की बात कर रहेंगे कौन-कौन से points है जो हमारे exam point of view से competitive exam point of view से important है तो दो guys heading डालेंगे कौन सा? by one ads heading डालेंगे by one ads by one ads पे अंदर heading डालेंगे by one ads तो सबसे पहला point तो fan forming का समझ लीजी उसके बाद कहान complete हो जाएगे मैंने आपको दो drug बताएगे by one ads में सबसे पहला तो fan forming बताया है ना तो note करेंगे fan forming जो है वो 2003 से ban है इंडिया के अंदर it is ban in India since 2003 so what was the reason? so reason was simply lactic acidosis reason was simple lactic acidosis तो अगर आपसे बुछता है कि fan forming क्यो ban हो था तो उसका simple सा reason क्या है आपका lactic acidosis इसके कहां ही complete हो गया यह ban हो गया तो इसके बारे में बात ही नहीं करना है है ना? जब यह drug आपका ban हो गया अब इसके बारे में बात नहीं करना है तो अगला नुट करेंगे कौन सा met forming यह बहुत important drug है और इसी के आपको pharmacology पढ़नी है तो met forming में नूट करेंगे कि यह drug है it do not cause hypoglycemia सबसे अच्छी बात जो है met forming के साथ वो यह है कि it do not cause it do not cause hypoglycemia यह drug hypoglycemia cause नहीं करता बहुत ही anti hyperglycemia लेकिन इसके साथ यह बहुत अच्छी चीज़ है कि यह normal condition में कभी भी hypoglycemia cause नहीं करता ठीक है दूसी चीज़ क्या है दूसी चीज़ी है कि it do not stimulate pancreatic beta cell सारी मन समझते चाहिए do not stimulate do not stimulate pancreatic beta cell यह pancreatic beta cell को भी stimulate नहीं करता अब question बूचे जाएगा भई नहीं करता तो क्या करता है तो अभी मैंने आपको बताया था कि bygonides का का काम क्या था इसको overcome कर रहा है तो mechanism पूचा जाता है कि कैसे आपके metformin उसकी insulin की resistance से उसको overcome कर रहा है तो note करेंगे mechanism of action अब note करेंगे इसका mechanism of action तो यहाँ पर important है कि metformin का काम क्या होता है कि metformin activates metformin activates AMP-dependent AMP-dependent protein kinase तो इससे क्या होगा अगला पंडूर करेंगे इससे होगा यह यह क्या करता है simple इसको activate कर देता है protein kinase इसको enzyme है simple अब यह क्या करेंगा यह लिवर में काम करता है तो लिवर में क्या करता है कि इससप्रेज इससप्रेज हिपेटिक ग्लूको नियोजेनेसिस ग्लूको नियोजेनेसिस पस यही आपकी लाइन से जो अग्जाम में आती है भाई यह अगर क्या होगा मेटफोर्य में इस एंजाइम को activate कर देगा जिससे जो हिपेटिक लिवर के अंदर ग्लूको नियोजेनेसिस हो रही थी मैंने आपको कल बताया था लास्ट वीडियो में कि ग्लूको नियोजेनेसिस का मतलब क्या है मतलब ग्लूको नियोजेनेसिस को सप्रेस कर देगा और जो ग्लूको नियोजेनेसिस को सप्रेस कर देगा and also suppress glucose output मतलब इसका main काम यही है यह hyphatic gluconeeogenesis को suppress करता है और आपका दूसरे काम गरता है glucose के output को कम कर देता है glucose के output को कम कर देता है अगला point क्या है it enhanced insulin-mediated glucose uptake it enhanced it enhanced insulin-mediated insulin-mediated glucose uptake मतलब यह जो insulin-mediated glucose है उसके अपटेक को बढ़ा देगा तो पूरा के पूरा जो ग्लुकोस है यह ज़्यादा इमान पर ग्लुकोस है वो कहाँ चला जाएगा आपका इस्टोर हो जाएगा जाके skeletal muscles है चीक है तो ज्यादा से ज्यादा हो जाके आपका इस्टोर हो जाएगा कहां पर skeletal muscles में किस फॉर्म में इन फॉर्म ऑप glycogen मतलब metformin क्या करता है metformin ज्यादा से ज़्यादा glucose को यह तो क्या करेगा ग्लीकोणीजस इसको ही स्टॉप कर देगा सप्रेस कर देगा hypatic के अंदर ठीक है दूसरा जो insulin-mediated glucose है उसके uptake को बढ़ा देगा उसको कहां इस्टोर कर देगा skeletal muscles में कहां skeletal muscles में in the form of glycogen in the form of glycogen अगर एक और part mechanism का पूछा जाए तो नो तर लेंगे कि इंटर्फेर्स वेथ इंटर्फेर्स वेथ इंटर्फेर्स वेथ Mitochondrial Respiratory It interferes with Mitochondrial Respiratory Chain विच प्रमोट्स Glucose Utilization It interferes with Mitochondrial Respiratory Chain जो Respiratory Chain होती है इसको इंटर्फेर करता है ठीक है It interferes with Mitochondrial Respiratory Chain That promotes Peripheral Glucose Utilization मतलब जो भी आपका Glucose का Utilization है जिससे आपका Glucose का Utilization बढ़ जाएगा ठीक है मतलब गहने वाली बारत इह है कि जो आपका Metformin है वो Mitochondrial Respiratory Chain को activate करता है या interfere करता है जिससे कि Glucose का Utilization है जो Glucose का Utilization है Periphery-Periphery में वो Increase हो जाएगा ठीक है तो कुल में आखी है कि Glucose आपका Blood में बहुत ज्यादा अमाउंट में नहीं रहेगा इसका में मोटो यह होता है तो यह हो गया पूरा Mechanism किसका आपका Metformin का यह हो गया Mechanism किसका Metformin का अब आगे चलते हैं Metformin के Mechanism के बाद फिर आता है आपका इसका Pharmacokinetics Parameter क्या-क्या है तो सिंपल नूट कर लीजिए जो यहाँ पर Important Point है अगर हम लोग Pharmacokinetics की बात करते हैं तो बस एक तो यह Orally बहुत अच्छा Absorb होता है Orally बहुत अच्छा Absorb होता है और दूसरा Excreted in Urine Excreted in Urine इसका मतलब Kidney patient को Chronic Kidney disease CKD patient को यह नहीं दे सकते है न यह avoid करते हैं जो kidney patient है यह renal failure patient है उनके अंदर Metformin को avoid किया जाता है ठीक है तो यह इसका एक important point था Pharmacokokinetic parameter से अग्रा point आता है इसके adverse effect उलेके तो यह एक चीज़ हमेशा ध्यान दखना जब्भी कभी नया diabetic patient आता है यह बहुत अच्छा point बता रहा हूं जब्भी कभी नया diabetic patient आता है तो हमारी पहली priority रहती है कि उसका treatment Metformin से start किया जाए अगर non insulin dependent है अगर type 2 diabetes malitis है क्यों? तो एक तो इसके adverse effect नहीं है सच बहुत जादा और दूसरा Metformin का सबसे बड़ा फैदा ही होता है कि इसकी कोई overdoses या मतलब बहुत बेकार इसके adverse effect नहीं है मतलब हो simple इसके adverse effect है हैना? Simple adverse effect का मतलब क्या है Simple जैसे abdominal discomfort वो भी कब? Abdominal discomfort वो भी तव जब आप बहुत overdose लेते हो इसकी जब overdose लेते हो इसकी हैना? मतलब एक दिन में आप 2-3-3 ड्रग के साथ मिला सकते हो 2-3-3 ग्राम के असपास ले सकते हो इसको और दूरसा फाइदा यह है कि आप Metformin को किसी भी combination में दे सकते है ज्यादा के हैना? जैसे Metformin आपका Glyptains के साथ भी दिया जाता है तो नोड करेंगे इसका कोई serious side effect नहीं है simple है भी तो abdominal discomfort है वो भी अगर बहुत जादा overdose लोग है उस condition है ठीक है? दूसी चीज़ अगर एक अगर adverse effect पूछा जाए exam में तो आँ इतना ध्यान लगना कि अगर आप Metformin की overdose दे रहे हो तो उड कंडिशन में vitamin B12 के absorption को थोड़ा सा ये interfere करेगा या बोल सकते हो कि Metformin के overdose में B12 की deficiency हो सकती है Metformin के overdose में B12 की deficiency हो सकती है बस ये एक adverse effect जो आप चाहो तो इसको याख फिर सकते हो जो आपकी exam है पूछा जा सकता है ठीक है लेकिन इसके फायदा क्या है सबसे पहला फायदा ये है कि मैटफॉरमिन को में क्यों देते है पेजमरली कि Obese patient को दे सकते हो Obese patient को आप Metformin को दे सकते हो ये इसका फायदा है Obese patient को दे सकते हो दूसी चीजह ये antihyperglysemic drug है लेकिर उसके glycemic drug यह से होते हैं जिन को लेने से हाइपोग्लाइसे जाता है लेकिन इसके साथ वो प्रॉब्लम नहीं है दूसरी चीज़ यह ovulation और fertility को भी improve करता है it improves ovulation and fertility it improves ovulation and fertility to in some fertile woman जो कुछ infertile woman होते है infertile woman के अदर ovulation और fertility दोनों को increase करता है तो गया यह था आपका मेटफ़ॉर्मिन के बारे में जो पॉइंट पूचे जा सकते हैं जनलली है ना अगर इसका कॉंबिनेशन आए तो नोट कर ले मेटफ़ॉर्मिन का जो होता है मेटफ़ॉर्मिन का जो होता है वो glycloside के साथ होता है और करनो किसके साथ दिया जाता है या फिर glymepiride के साथ है sexaglipting के साथ है यह डायक में ड्रगी बता रहा हूँ जिनके साथ इसके combinations available होते हैं तो यह होगा आप लोगों का कौनसा met permit यह मैंने वोड़र बताए जिसके साथ आपका इसका combination available है जिसके साथ glycloside, glymepiride और sexaglipting तो यह होगा आपका complete कौनसा यह होगा आपका metformin अगला आता है थाया-zolidine-dione दो बताएजे मैंने अगला आता है थाया-zolidine-dione यहाँ पर दो ड्रग बताएए एक बनने आपको बसा है रोजी-glitason रोजी-glitason और दूसरा है पायो-glitason दो ड्रग रहे रोजी-glitason और पायो-glitason नोड करेंगे पहले जो रोजी-glitason है यह आपका 2010 में ही बन हो गया था यह question है जो आपके पूछे जाते है नाइपड में ये 2010 में बैन हो गया था, due to, due to increased risk of heart disease, heart disease, heart disease के कारण इसको बैन कर दिया गया था, 2010 में, लेकिन बाद में USA इसका बैन हडाती है, लेकिन बाकी सब जगह भी है, ये बैन है, USA lifted बैन, after some time, but even nowadays, in India, even it is banned till now, ठीक है, तो रोजी टाजन के साथ क्या था, कि 2010 बैन कर दिया गया था, due to increased risk of heart disease, लेकिन जब बात करते हैं, पाइबल दाजन, आप देखो, बैन है तो उसके बारे में पढ़ना ही है, लेकिन अगर आप बात करते हैं, पाइबल दाजन के बारे में है, तो नूट क due to carcinoma of urinary bladder, bladder carcinoma के कारण, 2013 में इंडिया में ये बैन हो गया था, ठीक है, बात में, इसको ये कहकर market में होता रहा, कि इस drug should not be, it should not be used as first line anti-hyperglysemic drug, first line drug के तौर के इसको use नहीं करना, ये कहकर इसको market में उतारा गया था, कि इसको पाइबल दाजन को, मतलब इसको बैन होने के बाद फिर से market में आ गया था, इसका रीजन यही है, आज भी है, पाइबल दाजन आज भी है, लेकिन इसको अटाया carcinoma of urinary bladder, ठीक है, तो गाइज यह था आपका पाइबल दाजन के बारे में, अब नोट कर लीजेए वही, कि क्या इसका mechanism होता है, तो they are, these are selective agonist for PPAR gamma, these are selective agonist for PPAR gamma, this is your nuclear receptor, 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 PPAR is your paroxysome proliferator, activated receptor, activated receptor gamma, चीक है, PPAR को बोलते हैं, paroxysome proliferator activated receptor gamma, तो यह क्या करता है, इसको express कर देता, यह receptor कहां होते हैं, तो यह भी नोट कर लोगी receptor चाजली fat cells पे होते हैं, fat cells of muscles, वहाँ पर present होते हैं, यह receptor, ठीक है, तो fat cells या muscles में, जो आपके PPAR gamma receptor है, उसका selective agonist होता है, थाया, जोलीडीन, डायोन, क्लियर हो गया, अगला point, अगला point है था, इसका mechanism क्या है भी, ठीक है, इसका भी agonist action है, इसका, इस receptor पर गर यह agonistic action शो कर रहा है, तो यह क्या होगा, तो नोट करेंगे, it enhanced the, it enhanced the transcription of, रूट करेंगे, it enhanced the transcription of several insulin responsive genes, it enhances the transcription of several insulin-responsive genes जो insulin-responsive genes होते हैं इसमें change कर देता है इसमें transcription cause कर देता है ठीक है जिससे क्या होगा that leads to note करेंगे that leads to reverse insulin resistance that leads to reverse जिससे क्या होगा insulin resistance reverse हो जाता है reverse to insulin resistance reverse insulin resistance तो बस्चिधी बात यह है जो insulin-responsive gene है उनके अंदर transcription cause कर देता है ठीक है और transcription cause कर देगा तो क्या होगा उनका जो insulin का resistance है वो reverse हो जाएगा by the process of translocation ठीक है translocation के थुरू उसका क्या हो जाएगा resistance से वापस हो जाएगा एक question और बुच्छा जाता है यहां पर एक question यह पुच्छाता है कि मैं PPAR gamma जो है रिसेप्टर आपका PPAR gamma जो रिसेप्टर है उसकर कौन-कौन से genes है जो उससे regulate होते हैं genes regulated by PPAR gamma कौन-कौन से genes है जो PPAR gamma से regulate होते हैं तो नूट कर लीजी एक question direct बन सकता है आपका सबसे पहला है adenopectin सबसे पहला आपको बहुंसा adenopectin दूसरा नूट करेंगे fatty acid transport protein दूसरा नूट करेंगे fatty acid transport protein दूसरा है fatty acid transport protein अगला है insulin receptor substrate insulin receptor substrate ठीक है चार होते हैं और यह को तक क्यों साब बहुत कमने is glut4 यह आपके genes that are regulated by PPAR gamma ठीक है एक और last point बता देता हूं जो पूछे जाता है generally कि अगर दो ड्रग है रोजीगलेडा zone है और पाइबलेडा zone है यह ना यह मैंने वबर दो ड्रग लिखे हुए है कि रोजीगलेडा zone है और पाइबलेडा zone है तो note करेंगे कि अगर पूछे जाए रोजीगलेडा zone में है तो it increases HDL as well as LDL हमारे लिए जो LDL होता है यह जयादा खतरनाग होता है HDL इतना खतरनाग नहीं है पाइबलेडा zone का क्या होता है कि केवल HDL को बढ़ाता है LDL को नहीं बढ़ाता है इसमें पाइबलेडा zone ज्यादा बताय था metformin क्यो कि det you can use कर सकते हैं you now Q चलिए तो यह हो गैं आप लोगो Q sorry weight gain नहीं नहीं है Out orchestral यूज कर सकते हैं इसका अभी weight gain नहीं करता भू उसको correct है नहीं है मैं कादक बोर्वा होगा तो metformin जो होता है वो AD practical में use कर सकते हैं स्टाल्पोनिल यूडिया है वो पत्रे लोगों में उस करते हैं क्यों क्योंकि वेड़ वेड़ गेंड कोस करता है तो यह हुआ आपका थाया जोलिदिन डायोन कम्प्लीट ठीक है तो यह हो गए आप लोगों के वो ड्रग जो इन्सुनिन रेजिस्टेंस को यह कैसे रेजिस हैं मैंने आपको अभी तक जो बताया उसके बाद करेंगे मिसलेनियस कैटेगरी यह इसलिए इंपोर्टेंट है क्योंकि इनका मेकनिजम पूछ लेता है तो सबसे पहले नोट करेंगे इसमें पहली कैटेगरी आती है अल्फा ग्लूकोसाइडेज इनिविटर अल्फा ग्ल इसमा इंटेस्टाइन है यह आपकी लार्ज इंटेस्टाइन है इस तरीके से तो हुआ गया कि जब भी आपने कोई भी फूड लिया यह कोई फूड लिया यह अपनी बोडी में अंदर गया अंदर जाने के बाद क्या होता है यहां से एबसॉब होगा तो यह इसके अंदर क्या होता है इसके अंदर आपका रहता है इसके अंदर complex carbohydrate कैसा है complex carbohydrate complex carbohydrate और complex carbohydrate जब पहुंच जाता है आपका intestine में तो intestine में जो brushing borders रहते हैं वहां पर convert होता है किसमें कर्वड होगा simple carbohydrate में तो जब complex carbohydrate से simple carbohydrate में convert होता है तो यहां पर आपका होता है कौन सा enzyme alpha glucoside is invator तो यह जो drug होते हैं यह जो आपका enzyme होता है यह complex carbohydrate को simple carbohydrate में convert करता है complex carbohydrate को simple carbohydrate में convert करता है ठीक है इतना साल में आगा है अब जैसी simple carbohydrate को में convert कर देगा फिर यहां से हमको क्या मिल जाएगा glucose मिल जाएगा लेकिन हमको मेरी इस वाले drug की mechanism क्या है कि यह किस वाले enzyme को block कर रहे हैं जब यह enzyme block हो जाए इसे drug है जो इसको block करते हैं तो सबसे पहले है एकार्बोज दूसरा है कौन सा मिगली टॉल और तीसरा है आपका वागली बोस रोट कर लीजे एकार्बोज मिगली टोल और वागली बोस यह तीन ड्रग होते हैं जो आपके alpha-glucosidase को inhibit करते हैं ठीक है एकार्बोज वागली बोल और मिगली टोल रोट कर लिया है यह तीन ड्रग होगा रैड पैंसल इदर लखे हैं मैं फिर से बोलता हूं एकार्बोज मिगली टोल और वागली बोस अब प्रॉब्लम क्या है यहां इसके adverse effect पे आ जाओ adverse effect क्या है एक बात बताओ जब यह आपका simple carbohydrate में convert नहीं होगा तो क्या होगा उस condition में fermentation start हो जाएगी जब fermentation start हो जाएगी आपकी इस टमक के अंदर तो आपको डखा रहे हैंगी इसको पोलते हैं गंदी-गंदी डखा रहे हैंगी खटी-खटी तो यह हो क्यों रहाता है क्यों spinal discomfort या फिर बोल सकते loose stool हो जाते हैं इस condition में loose stool flatulence flatulence कपच को बोलते हैं कुपच को flatulence तो यह आपके adverse effect होगा इसके alpha-glucosidase inhibitor के तो गाईज यह हुआ आपकी एक category miscellaneous की कौंसी alpha-glucosidase inhibitor अगला point और note कर लेना इसी में कि यह जो होते हैं यह drug हमें साब just before meal लिये जाते ह खाना खाने से ठीक पहले, खाना खाने से 10 मिनट पहले लिये जाते हैं alpha-glucosidase inhibitor, alpha-glucosidase inhibitor और यह तो रहना जिस एक आर्गोज है, तो यह आपके एक आर्गोज के साथ यह फाइदा है कि type 1 और type 2, जिए type 1 और type 2, दोना ही diabetes है useful है, क्यों useful है यह drug क्योंकि type 1 में भी क्या अब जब glucose ही नहीं अंदर जाएगा, इसका काम क्या रखा, कि यह glucose में नहीं convert होने दे रहा, जब glucose ही अंदर नहीं जाएगा, तो फिर आपका इंसुलिन भले ही beta cell, pancreatic, type 1 में आपके destroy हो जा रही है, तो वो क्या करेगा, वो insulin का काम आपके ज़रू होती ही पड़ेगी, अर आपी की antibody, आपी के पे, उसके beta cell को disrupt कर रही है, और type 2 में क्या रधा है दर है, जिस्टेंस की प्रोड़म आ रही थी, insulin receptor के बीच में और insulin के बीच में, है ना, तो मैंने क्या बोला, जो वोगली बोस डग है आपका, वोगली बोस और एक कार्बोस मिलिटोल, जब glucose ही अंदर नहीं पड़ेगी, इससे type 1 में useful है, तो guys यह हूँ आपका कौन सा alpha-glucosidase inhibitor complete, ठीक है, miscellaneous में है, इसके बाद आपका एक और point बसता है, miscellaneous में, एक और रख बसता है कौन सा, नोट करेंगे, SGLT2 inhibitor, नोट करेंगे, SGLT2 inhibitor, अब यह और समझ लो, shortcut में, mechanism समझ लो, सब ची SGLT2 inhibitor, क्या mechanismism है, जैसे मान के चलिए, आप लोगोंने diotics पड़ा हुआ था, आप लोगोंने diotics पड़ा हुआ था, इस तरीके से nephron पड़ा होगा आप लोगोंने, जैसे कि मेरे उम्मीद है, ऐसा होता है, कुछ-कुछ, आप लोगों को ज्यादा पता है nephron के बारे में, मुझे कुछ ऐसा ही लगता है, ऐसा होता होगा, तो इसको बोलते हो PCT, इसको बोलते हो DCT, इसको बोलते हो loop of hell ले, यह आपका collect induct, यह आपका bombing capsule, आपको मालूम है, सारी चीज़ें यहां से absorb हो जाती है, except two things, बड़े-बड़े protein और RGC को छोड़के, अब जब यह सारी ची PCT से 99% glucose क्या होता है, reabsorb हो जाता है, कहां पहुं जाता है, ब्लेड में पहुं जाता है, 99% glucose आपका reabsorb होके, ब्लेड में पहुं जाएगा, और जिसके through यह आपका reabsorb हो रहा है, उसी receptor का नाम है, SGLT2, सारी, क्या बोलते हो उसको, चैनल, उस चैनल का नाम है, SGLT2, मतलब sodium glucose, GL is glucose, note कर लीजे, sodium glucose co-transporter 2, note करें, sodium glucose co-transporter 2, sodium glucose co-transporter 2, मतलब, sodium glucose transporter 2 get through glucose का reabsorption होता है, अब क्या होगा, जब ब्लेड में पहुंचिया, तो मैं तो यह चाहता नहीं हो कि ब्लेड में पहुंचे, तो यहाँ पर कुछ ड्रॉक्स ऐसे होते हैं, जो इस वाले चैनल को inhibit कर देते हैं, जब inhibit कर देंगे तो क्या reabsorb हो पाएगा, ग्लुकोस नहीं होगा, तो पूर तो नोट कॉन कौन से ड्रग्स हैं सबसे पहला है डापग्लिफ्लोजन दूसरा है लुग्या, त्वै नेट है आपका? जो इस वाले चैनल को इनिवेट करते हैं समझने आ गया ना दापाग्लिफ्लोजिन, एमपाग्लिफ्लोजिन और किसा कौन से है आपका कैना ग्लिफ्लोजिन पिलियर हुआ है इतना ये कौल इपोटेंट को है आपको समय में आ रहा होगा किसाथ ग्लुकोस यूरीन में है तो यूरीन में क्या ग्लुकोस प्रेसिपिटेट भी हो सकता है तो यही रेजन होता है कि इन सभी ड्रग्स का जो एक adverse effect बहुता है उरिनरी ट्रेक्ट इंफेक्शन और genital infection है ना या तो genital infection cause करता है या UTI इसको cause करता है पहली चीज़ दूसी चीज़ यह आपका bladder carcinoma भी cause कर सकता है high cases पाए गए हैं यह bladder carcinoma भी cause करेगा तो यह होगे आप लोहों का कौन सा यह होगे आपका miscellaneous में SGLT 2 mm complete ठीक है तो गाइस यह होगे आपका miscellaneous का अब आते हैं एक और आपका drug दिया हुआ है बुक के अंदर miscellaneous में जिसका नाम है bromocryptine एक और रग है आपका miscellaneous में जिसका नाम कौन सा है bromocryptine तो यहाँ पे नोट करेंगे bromocryptine का कोई as such mechanism नहीं है लेकिन यह क्या करता है bromocryptine आपका क्या है dopamine agonist है और dopamine agonist तो क्या कौस करेगा तो यहाँ पर यह क्या कौस करता है यहाँ पर यह आपका hypothalamus के थुरू dopamine के action को increase करेगा इससे आपका insulin का इससे आपका insulin का जो resistance होता है इससे आपका insulin का जो resistance होता है वो कैसा हो जाता है आल्टर हो जाता है एक्जेक्ट मेकेनिजम इस्टिल अन्नोन है लेकिन हाँ ब्रोमो क्रिप्टिन कुछ फाइदा दिखाती है डियाबिटिक पेशेंट में लूट कर लीजिये इस पॉइंट को ठीक है तो गाइस यह हो गया यह मिस्लिनियस में जिसको बोलते हैं बाइल एसेड सिक्वेस्टरेंट एक और आता है जो कुछ थोड़ा सा फाइदे मंदे डियाबिटीज में तो वह आपका बाइल एसेड सिक्वेस्टरेंट ड्रग का नाम है कोली सेवला कोली सेवलम यह क्या करता है इट बाइंट सिद बाइंट सिद बाइंट सिद बाइंट सिद यह वाइल एसेड इसको ऐसे बोल सकते हैं यह आपका बाइल एसेड बाइंटिंग रेजिन है बाइलिकरो कि लिए कीस थाले हamment बॉन जो को बाइलिकरे करने के बाद करत आ हो मुतलब के दियर ड्रेइस की मुतलब ही नहीं है। फ़रिगे चुकी यहां थाले है व स्बाइलर आगटेल्डीक आएई इसलिए नोट कर लेंगे दूसरी चीज अगर पूछा जाए इसका directly तो ये FX receptor को inhibit करता है FX receptor का मतलब होता है एक्सरीप्टर तो ये फार्सेनोईड एक्सरीप्टर को inhibit करता है फार्सेनोईड एक्सरीप्टर को इनिविट करता है FX receptor को उसके उकाम करता है लेकिन उसका dietary is diabetes यूज नहीं है बाइलाशेट बाइंडिंग रेजिन है और कुर्मुला के आपका ब्रड जूगोस की लेवर को कम कर रहा है तो यह हुआ बाइलाशेट से क्कॉस्टेंट यह अभी डीसेंटली एड किया गया है है ना तो यह हो गया आपके सारी मिस्लेंगेस के कंपलीट एक और पॉइंट समझना जब मैंने आपको DPP-4 इनिवेटर बताया था तो वहां पर मैंने आपको गिल्पिन्स बताया थे साथ मैंने यह भी बताया थे कि कौन-कौन से इस GLP एगोनिस्ट है है ना तो वो GLP एगोनिस्ट मैंने बताया था कि वो ओरल हैपोग्लैसमी के एजंटे ही है वो आपके पेरेंटरली रूट से दिये जाते हैं यसे इंसलिन पेरेंटरल रूट से डाइमटीज को सही कर रहे हैं उसमें एक होगया आपका कौन से इंसलिन एक होगया आपका पौन सा GLP-1 agonist drug का नाम है exetanide और leelaglutide एक और नूट कर लेना जो amylin होता है amylin जो insulin की तरीके से ही beta cell ले एक store रहता है तो amylin का एक analog है इसका काम भी क्या होता है? glucagon को inhibit करना glucose के लिए उनको कम करना तो इसी का drug analog है जिसको बोलते है pramlentide तो बस इसमान इतना एक कर लेना कि ये भी आप प्रेंट्रल रूट से देते हो amylin जी अनलोग, pramlentide ये भी आप हम किसे देतने subcutaneous रूट से तो guys ये हूँ आपका पूरा insulin को diabetes को सही करने वाले drugs ठीक है? तो और नाट्रोग्लासी में की एजेंट्स आपका complete हो गया part 2 तो इसको आप part 1, part 2 को एक साथ देख लेंगे तो इससे आपका पूरा diabetes की जो drugs में वो complete हो जाएंगी और insulin के part 1, part 2 को देख लेंगे तो आपका insulin complete हो जाएगा तो इस तरीके से आपकी unit complete हो गई